Hello everyone, I am Jebar and you are watching SG Trader. दोस्तों, आज निफ्टी और banknifty दोनों में आपने जो देखा होगा कि जो हमारा फॉलो अप बाइंग होना चाहिए वो नहीं हुआ है। मॉर्निंग में हमने काफ़ी अच्छा सा गैप अप के ओपन हुए, वहाँ से फिर हमने धीरे धीरे करके ऊपर गए और एक साथ में हमने एक यहाँ पे डीप लगाया, फिर से लास्ट में अच्छा सा क्लोजिंग मिला है। क्लोजिंग इस जगह पे हुआ है कि हमें यहाँ पे कल banknifty में काफ़ी अच्छा सा ट्रेड मिल सकता है। निफ्टी में 50-60 पॉइंट और निफ्टी बैंक में आपको एटलीस्ट 100 150 पॉइंट का एक मूव क्विकली मिल सकता है। ऐसा क्लोजिंग हुआ है जो हम इंट्राडे चार्ट में भी आगे चर्चा करेंगे कि हमें कैसे ट्रेड लेना है। निफ्टी बैंक जो क्लोज हुआ है 39,239 पे हुआ है। ये जो हमारा एक सपोर्ट है, अब सॉरी रेजिस्टेंस, उसके थोड़े से नीचे क्लोज हुआ है। हमारा जो रेजिस्टेंस है 39,280 जो मैंने आपको सुबह बोला था, मार्केट वहाँ पे ही ओपन हुआ था, मार्केट को एक बार डीप लगाया फिर क्रॉस किया था। उसका जो नेक्स्ट रेजिस्टेंस है वो करीबन 460 के आसपास है। नीचे में जो सपोर्ट है 39,035 के आसपास। प्रीमियम देखेंगे तो अभी 85 पॉइंट्स प्रीमियम है। नेक्स्ट दो मंथ में भी काफ़ी अच्छा सा प्रीमियम है। जो मैं आपको बात कर रहा था कि फॉलो अप बाइंग नहीं है, जो आप ओपन इंटरेस्ट में भी देख सकते हो, माइनस five point two percent O I दिख रहा है, यानी कि यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग हुआ है, पी सी आर है 1 एंड हमारा जो वी वेप है 39313 है, जिसके हम नीचे क्लोज हुआ है। एक्टिव कॉल एंड पुट में हमें देखने को मिल रहा है कि कॉल में 39,500 एक रेजिस्टेंस का काम करेगा और 39,000 हमें एक सपोर्ट का काम करेगा। निफ्टी निफ्टी एक काफ़ी अच्छी सी जगह पे क्लोजिंग हुआ है 17,825, जो हमारा एक रेजिस्टेंस है 17,825 से लेके 17,840। आज काफ़ी टाइम हमने वहाँ पे बिताने के बाद एक हमने डीप लगाया, वापस हमने क्लोजिंग अच्छी जगह पे किया है। निफ्टी में हमें बाइंग देखने को मिल रही है, जबकि हमें banknifty में इतना बाइंग देखने को नहीं मिल रहा है। 4.7% ओपन इंटरेस्ट बढ़ा है, प्रीमियम 34 पॉइंट है। 17,800 जो है अभी के हिसाब से आप देख सकते हो जहाँ पे स्ट्रेडल बना है, बाद में हम OPTION CHAIN में भी उसको देखेंगे। 1.25% यहाँ पे 1.25 पीसीआर है और वीवैप 17,827 जिसके हम बहुत ही क्लोज क्लोजिंग हुआ है। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना। अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। तो यहाँ पे हम देखते हैं 17,800 जो आपको देखने को मिल रहा है कि जो OI है, आज का जो OI highest change जो हुआ है वो इसी स्ट्राइक पे हुआ है। यहाँ पे आप देखोगे लेफ्ट साइड में आपको देखने को मिल रहा है कि 30 लाख यहाँ पे OI आज यहाँ पे ऐड हुआ है। अदर साइड देखेंगे तो 41 लाख, यानी कि आज पुट की साइड ज़्यादा यहाँ पे शॉर्ट हुआ है, जो इसका सपोर्ट से हमें मार्केट को होल्ड करने को देखने को मिला है।
आपको अभी क्या करना है, अगर दोनों का मिला दे अब टोटल 95 एंड 58 तो रफली होता है करीबन 150 पॉइंट, जहाँ से हम अभी क्लोज हुआ है 17825, 150 यानी कि हमारा हो जाता है 7969 70 के आसपास। और नीचे जो अभी हमारा सपोर्ट बनेगा 150 पॉइंट अगर नीचे जाते हैं यहाँ से जो हमारा 800 से ले तो सिक्सटीन सेवनटीन सिक्स फोर्टी है, जो हमारा लास्ट टाइम अगर आपको याद है सिक्स सेवनटीन सिक्स वन जीरो से लेके सिक्स सिक्स जीरो ये हमारा एक सपोर्ट जोन था। तो उस हिसाब से प्रीमियम भी अभी एडजस्टेड है। कल आपको क्या नोटिस करना है, यहाँ पे 17,900 का कॉल आपको ध्यान में रखना है। अगर यहाँ पे फिर से बिल्डअप होता है तो मार्केट आपको फिर से एक डिप देगा। और आपको जो नेक्स्ट देखना है 17,700 और 800 का पुट में क्या हो रहा है। अगर यहाँ पे अनवाइंडिंग हो रहा है तो मार्केट आपको एक नीचे मौका देगा आपको यहाँ पे बाइंग का। जब तक हम 17,570 को नहीं ब्रेक करते तब तक हमारा व्यू ऊपर की साइड रहेगा। इंट्राडे में आपको बाय मिलता, शॉर्ट का ट्रेड मिलता रहेगा। ओवरऑल व्यू है वो अभी ऊपर की साइड है। और निफ्टी बैंक में 38,900 के जब तक ऊपर है हमारा व्यू बाय में रहेगा। मेरा ये जो ग्रुप है यहाँ पे Silent Sea Indicator, मैंने यहाँ पे सुबह उनको बताया था, ये लेवल देने के बाद में मैंने उनको बोला था कि जल्दबाजी मत करना, ट्रेड मिलेगा। तो उन्होंने भी काफ़ी अच्छा सा वेट किया और हमने यहाँ पे ट्रेड किया। हमने यहाँ पे दूसरा जो एक ट्रेड था, एक तो ये एक आर एस आई डाइवर्जन पे था जो मैंने आपको वीडियो भी शेयर किया था, उसके हिसाब से काफ़ी अच्छा सा ट्रेड था। और पिछले चार वीक से हम आ, फिन निफ्टी का हम हीरो ज़ीरो ट्रेड करें, वो भी काफ़ी अच्छा सा इस बार हमें भी ट्रेड करने को मिला है। अच्छा, एक और ट्रेड क्या था कि मार्केट ऐसा था कि बाइंग में पैसा कम मिलने वाला था, तो हमने यहाँ पे 39,400 का कॉल शॉर्ट किया था 218 पे, और हमारा यहाँ पे जो बुक किया था हमने करीबन 170 के आसपास बुक किया था, जबकि इसका जो लो लगा था करीबन 120 पर, हमारा जो टारगेट था 170 के आसपास, जहाँ पे ये सपोर्ट था हमने यहाँ पे ये बुक कर लिया था। फिर हमने फिर से एंट्री कब लिया था कि जब मुझे लगा कि यहाँ से ये फिर से ब्रेकडाउन हो सकता है, तो हमने यहाँ पे फिर से एंट्री लिया था, जहाँ पे मैंने उनको बोला था कि अगर किसी को बाय करना है तो आप क्या यहाँ पे कर सकते हो, पुट बाय कर सकते हो, यानी कि if anyone wish to scalping then look for 39,000 put monthly above 327 for the target 346 355। अगर आप जा जाके देखोगे इसका जो हाई लगाया था 357 हाई हाई था और उसके आसपास से ही उसने रिवर्स लिया था। तो दोस्तों अगर आपको भी इस ग्रुप में ज्वाइन होना है तो आप मेरा ये जो Silent Sea Indicator है उसमें आप ज्वाइन हो सकते हो। और फिर यहाँ पे आप ये मेंबर बन सकते हो जहाँ पे और भी लोग शेयर करते हैं, जैसे कि इन्होंने ये शेयर किया था डीवी स्लैब का, फिर हमारा रिलायंस का एक शेयर किया था, इन्होंने आई एक्स का शेयर किया। तो यहाँ पे ड्यूअल कम्युनिकेशन है, यानी कि मैं अकेला शेयर नहीं करता हूँ, वो भी शेयर करते हैं। तो क्या होता है कि कम्युनिटी में जो है हमारी छोटी सी कम्युनिटी, वहाँ पे सबको फ़ायदा होता है। तो अगर आप भी ज्वाइन करना चाहते हो तो डेफिनेटली मोस्ट वेलकम, आप ज्वाइन कर सकते हो। अब हम यहाँ पे चर्चा करते हैं डेली चार्ट में हमें कैसा यहाँ पे आज का क्लोजिंग मिला है। तो अगर मैं डेली चार्ट लगा दूँ तो निफ्टी में आप देखोगे तो एक जहाँ से ओपन हुआ था वहीं पे लो लगा है। आज 895 कब गया पता नहीं, पर सिस्टम में हमें 17895 हमारा ओपन इक्वल टू हाई है, वहाँ से हमने कंटिन्यू सेल दिखा है। कभी भी दोस्तों अगर आप नोटिस करोगे जब भी ओपन इक्वल टू हाई या ओपन इक्वल टू लो को ब्रेक करता है आपको एक क्विकली मूव देखने को मिलता है। जैसे कि इस जगह पे था, यहाँ पे 15981.30, नेक्स्ट दिन देखो आप कैसा मूव आया था। सिमिलर आपको यहाँ पे भी एक मूव देखने को मिल सकता है, जैसे कि यहाँ पे था, ये लेवल था 635, 635 के ऊपर जैसे मूव मिलता है हमें एक मूव मिलता है। तो अब हमें ध्यान में रखना है 17895, इसके ऊपर 5 मिनट का कैंडल हम बाय करेंगे, फिर यहाँ पे हमारे निफ्टी। फिर नेक्स्ट हमारा जो है, इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। ओके, दो जी कैंडल बना हुआ है निफ्टी बैंक में, ये एक होल्ड पोजीशन भी रहता है क्योंकि आप देखोगे यहाँ पे भी दो जी बना था, गैप अप ओपन हुआ, कंटिन्यू ऊपर गया। सिमिलर यहाँ पे भी हो सकता है, अगर हम गैप अप ओपन होते हैं तो कंटिन्यूएशन हो सकता है। अगर यहाँ पे फ्लैट ओपन होता है, आज के लो को नीचे ब्रेक करता है तो एटलीस्ट हम 39,000 के नीचे यानी 39,035, 39,000, 38,960 तक जा सकते हैं। तो यहाँ पे ये होल्ड पोजीशन दो जी है, यानी कि इनडिसिसिव कैंडल बना हुआ है। ग्लोबल क्यूज की अगर बात करते हो तो फ्यूचर अभी आपको दिख रहा है 45 पॉइंट माइनस है, हमारा S G X Nifty 10 points minus है। और जो आपको ध्यान में रखना होगा वो फिर से डॉलर का, यहाँ पे जो डॉलर इंडेक्स है वापस यहाँ पे सस्टेन करने लगा है 106.83। क्रूड ऑयल अभी भी यहाँ पे 100 के नीचे है, बट बॉन्ड यील्ड फिर से यहाँ पे 2.83 हाई लगाने लगा है। यूएस अपना जो यूएसडी आईएनआर है वो अभी भी 79 के ऊपर ही सस्टेन कर रहा है और विक्स अभी फ्लैट है। अब हम देखते हैं कि स्टॉक कौन से बाय करने हैं और फिर वहाँ पे हमें इंट्राडे में कैसे ट्रेड करना है। मैंने maruti आपको लास्ट टाइम भी यहाँ पे जो हमारा वीकेंड पे वीडियो बनाया था तब मैंने आपको बताया था maruti को ये रखना, क्योंकि ये जो है ट्रेंड लाइन है वो एक उसका सपोर्ट है। जैसे ये ब्रेक करेगा हमें नीचे ऊपर का टारगेट आएगा 9450। काफ़ी अच्छी सी जगह पे क्लोजिंग हुआ है, हमें एक क्लोजिंग चाहिए। ये हमारा जो लेवल है यहाँ पे जो है नाइन थाउजेंड एक मिनट, 9048 है, तो इसके ऊपर एक क्लोजिंग मिलता है तो हम फिर से स्विंग लो कर लेके जाएंगे। उस टाइम हमारा जो भी स्विंग लो होगा वो हमारा एक एसएल होगा। सेकंड है zydus, जो मैं आपको कंटिन्यू यहाँ पे बाय बोल रहा हूँ कि ये जो कंसोलिडेशन जोन है उसने ब्रेकआउट दिया, आज भी काफ़ी अच्छा सा चला है दोस्तों। आज भी इसने यहाँ पे देखोगे तो थ्री थ्री परसेंट के आसपास मूव दिया है। हमारा जो फर्स्ट टारगेट था 400, क्योंकि यहाँ पे मैंने आपको बताया 399.95 ये हमारा ओपन इक्वल टू हाई है। तो आज का आप देखोगे 399.50 ये आज का हाई लगा हुआ है, तो यानी कि ये हाँ इसके आसपास जाके फिर से सेलिंग आया है। जैसे ये 400 के ऊपर सस्टेन करेगा हमारा नेक्स्ट टारगेट आएगा 420। तो इसको आप ध्यान में रखना, काफ़ी अच्छा सा ये स्टॉक अभी ऊपर जा सकता है। फिर है exide. exide industry ने भी एक ब्रेकआउट दिया हुआ है, यहाँ पे एक राउंडिंग टॉप बोल सकते हो, कप विद हैंडल बोल सकते हो, इसको यहाँ पे विद वॉल्यूम ब्रेकआउट दिया है। अब इसको शॉर्ट नहीं करना है, कोई भी अपॉर्चुनिटी मिलती है आपको 160 के आसपास तो बाय करोगे, आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा 157, यहाँ पे आप बाय करोगे, आपका फर्स्ट टारगेट यहाँ पे बनेगा 171, फिर आएगा 180 टारगेट यहाँ पे एक्साइड में। गोदरेज, यहाँ पे हमने लास्ट टाइम जो चर्चा किया था कि ये एक यहाँ पे ट्रायंगल बना रहा है, स्क्वीज कर दिया है Price Action को और यहाँ पे हमें एक ब्रेकआउट मिलेगा। तो काफ़ी अच्छा सा वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट हुआ, पर वहाँ पे आप सस्टेन नहीं किया है। या आप देखोगे कि प्रीवियस जो इसने यहाँ पे आ, एक रेजिस्टेंस फेस किया था, सिमिलर जगह से उसने एक फॉल दिया हुआ है। ये ऐसा पैटर्न है कि काफ़ी अच्छा सा नेक्स्ट दिन में एक ट्रेड मिल सकता है। कैसे? आज का जो क्लोजिंग है 889 है, यहाँ पे ये जो क्लोजिंग उस लास्ट टाइम इसका रेजिस्टेंस है 901, तो अगर कल यहाँ पे 896 के ऊपर खुलता है तो आप बाय करोगे with the stop loss of 887, फिर से आपको एक ऊपर की साइड मूव मिलेगा। ध्यान में रखना, काफ़ी अच्छा सा इसमें ट्रेड मिलेगा। अब बात करते हैं हम यहाँ पे निफ्टी को कैसे इंट्राडे में ट्रेड करेंगे। लास्ट टाइम हमारा क्या था, यहाँ पे स्टडी हम करके गए कि अभी यहाँ पे हम ओपन होते तो हमें नीचे की साइड ऐसे ट्रेड मिलेगा, पर यहाँ पे हम गैप अप ओपन होते हैं, हमारा जो रेजिस्टेंस था उसी के आसपास हमने काफ़ी अच्छा सा कंसोलिडेशन किया, क्लोजिंग बहुत ही अच्छा हुआ है। अभी भी ये हमारा जो ट्रेंड लाइन है उसको हम कंटिन्यू करते हैं और इसको मैं डिलीट कर देता हूँ क्योंकि काफ़ी टाइम इसने कंसोलिडेट किया हुआ है। अब क्या करेंगे हम यहाँ पे, मैं इसको भी डिलीट कर देता हूँ, ओके, तो क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे आप देखोगे तो एक स्क्वायर बना हुआ है, तो आपके लिए क्या होगा, आप भी ऐसे एक ड्रॉ करके रख दो।
जब तक इसके अंदर है हमें कोई ट्रेड नहीं मिलेगा, किसी भी साइड आप ब्रेकडाउन होगा तभी मिलेगा। तो अगर मानो कि मार्केट यहाँ पे कल इसी जगह पे ओपन होता है या तो थोड़ा नीचे, फिर यहाँ पे जैसे आता है ये लेवल धीरे धीरे करके फिर एक बाउंस देता है, सस्टेन नहीं करता है, जैसे ब्रेक करेगा आप शॉर्ट करोगे फॉर द टारगेट 17,720 के लिए। यहाँ पे सेकंड ऑप्शन फ्लैट ओपन होके जैसे ये हाई निकालेगा, यहाँ पे हाई कौन सा था 840, सो 841 के ऊपर जैसे सस्टेन करता है एक 5 मिनट का कैंडल हमारे लिए नेक्स्ट टारगेट ओपन करेगा 17930। तो यहाँ पे आप ऊपर की साइड एक बाय करोगे, कब? जब 941 के ऊपर 5 मिनट का एक कैंडल ब्रेक करेगा। बहुत ही सिंपल सेटअप है, पर आज यहाँ पे जो सेल, सेलिंग आई थी पर क्लास का जो क्लोजिंग हुआ है काफ़ी अच्छा हुआ है। सिमिलर अगर यहाँ पे देखते हैं तो हमें banknifty में आज हमें देखने को ज़्यादा वीकनेस देखने को मिला है, क्योंकि अगर निफ्टी देखते हो आप तो फर्स्ट कैंडल के बाद में कंटिन्यूएशन उसको देखने को मिला था at least six to seven candle. Compare to Nifty bank देखोगे तो सेकंड कैंडल ने ही इसने दोजी बना के नीचे ब्लो ब्रेक करना चालू कर दिया था और कहाँ तक आया था, जहाँ हमारा प्रीवियस जो एक क्लोजिंग था उसके आसपास आया था। तो हम क्या कर सकते हैं अभी इस ट्रेड में, आपको एक तो पहले यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन भी मिल सकता है ऐसा। तो मार्केट अगर कल यहाँ पे इसके नीचे खुलता है और ये ट्रायंगल के अंदर कहीं पे भी टाइम पास करता है एटलीस्ट वन आवर, जिस साइड भी ब्रेकआउट करता है हमें एक अच्छा सा ट्रेड मिलेगा। अगर मार्केट यहाँ पे कल इसी जगह के अंदर हमें ऐसे ऐसे करके ट्रेड मिलता है, फिर ब्रेकआउट देता है तो हम टारगेट लेंगे फिर से हमारा 424। नीचे की साइड अगर ब्रेकडाउन मिलता है इस लेवल के आसपास तो हमें नीचे जो टारगेट आएगा फर्स्ट आएगा हमारा 38,900। वापस जब ऊपर जाता है फिर से यहाँ पे एक रिजेक्शन मिलता है ये लेवल के आसपास, फिर यहाँ से और नीचे जा सकता है, फिर आएगा आपका टारगेट 38,780। तो उस हिसाब से आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो। अच्छा ट्रेड कब मिलेगा? इस लेवल के अंदर ही हम कंसोलिडेट करते हैं फर्स्ट आवर, देन हम ब्रेकआउट देते हैं या ब्रेकडाउन, तो हमें क्लियर ट्रेड मिलेगा और वो ट्रेड आपको क्विक मिलेगा, वन यानी कि 120 150 पॉइंट का एक क्विक ट्रेड आपको मिलेगा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर करना। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में। Take care, bye bye.